हेलो दोस्तों, gaytri ki rasoi में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों आज हम बनाएंगे chocolate cream snacks, जो कि खाने में बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट लगेंगे और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी भी बनेंगे। और ये देखिए, मैं आपको एक काट कर दिखा देती हूँ कि अंदर से कितना ज़्यादा क्रीमी बना है, ऊपर से chocolate, अंदर से क्रीम। ये देखिए दोस्तों, बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और बहुत ही ज़्यादा क्रीमी और बहुत ही ज़्यादा अच्छा बनेगा खाने में। ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगा और बहुत ही इजी रेसिपी है। तो चलिए फुल रेसिपी देख लेते हैं। तो सबसे पहले हम ले लेंगे एक छन्नी। छन्नी में हम ये डाल देंगे 1 कप पूरा भरकर मैदा, आधा कप डाल देंगे ये शुगर पाउडर। नॉर्मल चीनी को हमने पीस लिया है, वही पाउडर है। उसके बाद हम इसमें डाल देंगे 1/3 Cup milk powder. तो मैंने यहाँ पर आधा कप का नाप लिया है, कप लिया है, लेकिन मैंने 1/3 कप जितना डाला है। उसके बाद हम इसमें डाल देंगे हाफ टी स्पून baking powder और 2 चुटकी, मतलब 1/4 टीस्पून से थोड़ा सा कम बेकिंग सोडा डालेंगे। अब सारे ड्राई Ingrindients को हम छान लेंगे और ये देखिए बहुत बढ़िया से छान लेंगे, जो भी इसमें गुठलियाँ होंगी वो ख़त्म हो जाएंगी। अब हम इसमें डालेंगे 1 कप दूध। तभी मैंने 1 कप दूध लिया है, 1 कप दूध से हो जाता है। और दूध को उबाल लें, उसके बाद ठंडा कर लें, उसके बाद इस रेसिपी के लिए आप दूध लें। अब इसको हमें बढ़िया सा गाढ़ा सा घोल बना लेना है। इसको एक ही डायरेक्शन में हमें फेंटना है। ये देखिए एकदम स्मूथ सा बैटर बना लेना है, थोड़ा सा गाढ़ा ही रखना है, बहुत ज़्यादा हमें इसको पतला नहीं करना है। तो ये देखिए बिल्कुल स्मूथ सा बन चुका है। तो अब हम इसमें डाल देंगे हाफ टी स्पून वनीला एसेंस। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर नहीं है तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। तो चलिए दिखा देते हैं इसकी कंसिस्टेंसी बिल्कुल ऐसी होनी चाहिए। ये देखिए बिल्कुल लम्स फ्री बैटर बन चुका है, एकदम स्मूथ सा। तो गैस पे एक पैन चढ़ा लिया है और एकदम आंच को हमें एकदम स्लो रखना है। स्लो आंच पर हम इसको इस तरह से डालेंगे। और यहाँ पर बैटर थोड़ा सा मेरा पतला था, आप यहाँ पर थोड़ा सा गाढ़ा ले बैटर, थोड़ा सा इसमें 1 चम्मच मैदा मिला देंगे ना, तो छान के ही मिलाइएगा, नहीं तो दूध की मात्रा थोड़ी सी कम करिएगा। मैं अब इसमें कुछ भी नहीं मिलाऊंगी, मैं ऐसे ही बना लूंगी। और ये देखिए ये अपने आप ही निकल जाता है, क्योंकि मैंने नॉनस्टिक का तवा लिया है। और मात्र 5 सेकंड के लिए पलट के पका लेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं पकाने हैं, 5 सेकंड के लिए। और ये पूरा जो है 30 से 40 सेकंड में पूरा आपका ये मतलब एक बनकर तैयार हो जाता है स्नैक्स। और इस तरह से हम एक एक नहीं पका बनाएंगे, इस तरह से हम थोड़े से ज़्यादा ज़्यादा बड़ा तवा है तो हम इस तरह से बना लेंगे। एक एक में काफ़ी टाइम लग जाएगा, इस तरह से बनाएंगे तो बहुत जल्दी बन जाएगा। मात्र 30 सेकंड तक आपको वेट करना है। 30 सेकंड के बाद आपको जो है पलट देना है और 5 सेकंड तक आपको वापस से मतलब पका लेना है। और ये देखिए कितने ज़्यादा सॉफ्ट बनते हैं, बिल्कुल जैसे मखमल होता है ना, एकदम वैसे ही बनेंगे। और ये देखिए, तो अब इनको हम क्या करेंगे, वापस से पलट देंगे।
और मात्र पाँच सेकंड के लिए हम पलट के पकाएँगे, बहुत ज़्यादा देर तक नहीं पकाएँगे। और इतने सारे मैंने मैंने यहाँ पर खूब सारे बनाए थे, 1 कप मैंने मैदा लिया था तो बहुत सारा बन गया था, तो मैं इतने का तो बनाऊँगी नहीं। तो मैंने जो मतलब थोड़े से टेढ़े मेढ़े थे उनको मैंने बाहर कर दिया, जो बिल्कुल गोल गोल थे ना मैंने उनको अलग कर लिया। और ये देखिए कितने बढ़िया से पक जाते हैं। और ये देखिए एकदम बढ़िया सॉफ्ट एकदम स्पंज बनते हैं। तो इनको मैं दे दूंगी बच्चों को खाने के लिए, क्योंकि बहुत सारे बने हैं। ये देखिए नीचे वाली थाली में भी आप लोग देख सकते हैं प्लेट में कितने सारे हैं। तो <laughs> यहाँ पर मैंने मैदा जो है ज़्यादा लिया था, और अगर आप आधा कप मैदा ले रहे हैं तो आप क्वांटिटी उसी हिसाब से करिएगा, जितनी जितनी चीज़ें मैंने ली हैं उसका आधा आधा कर दीजिएगा। 1 कप मैंने व्हिप क्रीम लिया है, इसमें मैंने 1 ड्रॉप लेमन फूड कलर डालकर इसको बढ़िया से बीट कर लिया है। ये देखिए बिल्कुल ऐसा होना चाहिए। तो अब हम क्या करेंगे, इसको एक पाइपिंग बैग में भर लेंगे। और पाइपिंग बैग में भर लेंगे ना, थोड़ा मतलब इस तरह से भरने में ज़्यादा आसानी होगी। और इस तरह से ऊपर से हम एक स्नैक्स रख देंगे। दोस्तों आप इसको स्नैक्स भी बोल सकते हैं, आप इसको cake cake भी बोल सकते हैं, डोनट भी बोल सकते हैं, कुछ भी बोल सकते हैं। बहुत ज़्यादा खाने में टेस्टी लगते हैं, बहुत ही अच्छे लग, लगते हैं दोस्तों खाने में ये। और इस तरह से बढ़िया से बराबर से हम क्रीम को कर देंगे और पैलेट नाइफ की सहायता से इसको इस तरह से बढ़िया से चिकना कर देंगे ताकि बढ़िया से बराबर रहे। ये देखिए बिल्कुल ऐसा होना चाहिए। मैं आपको एक और बनाकर दिखा देती हूँ। ये देखिए इस तरह से क्रीम को भरिए, ऊपर से रखिए, हल्का सा दबाइए और साइड में जो है ना थोड़ी सी क्रीम और मतलब अगर कम पड़ रही है तो आप इस तरह से क्रीम पाइपिंग बैग की सहायता से भर दीजिए और बिल्कुल बराबर कर दीजिए, एकदम से बढ़िया से चिकना कर दीजिए। ये देखिए बिल्कुल इस तरह से। बहुत ईजी रेसिपी है दोस्तों, पाँच से सात मिनट में बनकर तैयार हो जाती है, बहुत ही जल्दी बनती है, फटाफट से बनती है। और यहाँ पर मैंने ले लिया है एक कप के जितना chocolate, और वेट में ना वेट में ये डेढ़ सौ ग्राम के जितना हमारा chocolate था। काटने के बाद मतलब ज़्यादा हो जाता है ना, फल एकदम बढ़िया फूल फूल जाता है, तो ये टोटल एक कप जितना था। और इसमें डाल देंगे एक टेबल स्पून बटर और इसको हम मेल्ट कर लेंगे। इस तरह से मेल्ट करना है, एक पतीले में पानी गर्म करें और उसके बाद बाउल को रखें, बाउल गर्म हो जाए तो फिर आप chocolate डालें। दोस्तों मैं आपको एक टिप बताना चाहूँगी, बाई चांस आपको लगे कि आपकी chocolate नहीं मेल्ट हुई, मतलब मेल्ट होने के बाद सूख गई है, तो वहाँ पर आप इसमें घी ऐड कर दें। गरम करके घी को ऐसे नहीं ऐड करना है, आपको घी को पहले गरम करें और गरम करने के बाद घी को ऐड करें। और यहाँ पर मैंने मेरी chocolate थोड़ी सी मतलब गाढ़ी थी तो मैंने यहाँ पर चार टेबल स्पून मैंने इसमें घी गरम करके डाला है और बस इस तरह से कोट कर देंगे। ये होती हैं दोस्तों छोटी छोटी टिप्स जो आपको लो, मतलब लोग बताते हैं, यूज़ तो करते हैं बट बताते नहीं। मैं इसीलिए आप लोगों को बता रही हूँ क्योंकि आप लोग अगर बनाओ तो मान लो बाई चांस chocolate सूख जाए तो आप इस तरह से कर सकते हैं, मतलब घी डालकर आप इसको थोड़ा सा मेल्ट कर सकते हैं। और इस तरह से हम जो है इस पे chocolate बहुत बढ़िया से कवर कर देंगे। ये देखिए कितनी बढ़िया से कवर हो जाती है और बहुत ही आसानी से इसको हम रख देंगे। ये देखिए किस तरह से रखना है। ये देखिए दूसरे चम्मच की सहायता से इसको खिसका दीजिए इस तरह से। तो इसी तरह से हम सारे जो है chocolate snacks बनाकर तैयार कर लेंगे। ये देखिए, और थोड़ी देर बाद पाँच मिनट के बाद इसको चाकू की सहायता से इस तरह से निकाल दीजिए। ये देखिए बहुत इजीली ये निकल जाते हैं, बिल्कुल नहीं चिपकते हैं, लेकिन आपको बटर पेपर पे ही रखना है। और ये देखिए बहुत इजीली निकल जाते हैं, बहुत जल्दी ये chocolate सूख भी जाती है। और chocolate सूखने के बाद हम इस पर इस तरह से थोड़े से लाइन अप कर देंगे। इस तरह से बहुत सुंदर लगती है, इस तरह से कर देंगे तो। और ये देखिए दोस्तों, पाँच मिनट के बाद मैंने इनको जो है इस तरह से रख लेना है। और देख सकते हैं दोस्तों कितने ज़्यादा सुंदर बने हैं। और बनाने का जो तरीका है बहुत ही आसान है, आप लोग भी बना पाओगे अगर इस तरह से बनाओगे बिल्कुल मेरे तरीके से। तो चलिए मैं आपको एक काट कर दिखाती हूँ कि अंदर से कितना ज़्यादा क्रीमी बना है। यहाँ पर क्या करें, काटने से पहले चाकू को ना हल्का सा गर्म करें, नहीं तो आप डायरेक्ट अगर इस तरह से रखेंगे ना तो chocolate ऊपर से टूट जाएगी। अगर गर्म कर लेते हैं तो chocolate मेल्ट करते हुए चाकू जो है इस तरह से बढ़िया से काट देगा। और ये देखिए कितनी बढ़िया बनी है, अंदर से कितना ज़्यादा क्रीमी, ऊपर से chocolate, बिल्कुल केक स्टाइल बनेगा, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगा। आप इसको केक भी बोल सकते हैं, chocolate snacks भी बोल सकते हैं, जो भी दिल करे आप इसको बोलिए और खाइए। इसी तरह से आप भी बनाइए दोस्तों। वीडियो पसंद आ रही तो प्लीज़ दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा और अपने दोस्तों में भी शेयर करिएगा। तो मिलते हैं दोस्तों आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखें। बाय दोस्तों।